हա՝ी कैसे हैं आप सभी, स्वागत है आप सभी का चाय और code में सबसे पहले तो आप सभी को congratulations क्योंकि आपका JavaScript का Basics हो गया खतम अब जैसे येश्ब्द कहुंगा ना कि JavaScript का Basics हो गया हो गए हो गया खतम बहुत सारे लोग अल्रेडी चड़ चुके होंगे comment section में कि आरे इतनी जल्दी कैसे basics खतम हो गया, हमें तो classes नहीं आई, हमें तो fetch API नहीं, आरे मैंने ये कहा है, आपका basics खतम हो गया है, अब हम projects की तरफ रुक कर सकते हैं, देखे projects मेरे लिए सबसे जादा priority होती है, अगर आप मेरे English चानल पे लेखेंगे, तो मैंने पूरा भी एक react native से mobile app development series almost खतम किया है, उसमें मैंने कुछ भी basic start ही नहीं करा, सीधा day 1 से project start करा है, बट यहाँ condition थोड़ा सा different है, यहाँ JavaScript के basics से हमने start करा है, तो इतनी जल्दी project introduce नहीं किये जा सकते हैं, बट मेरा शुरू से goal यही था कि मैं आपको फटा फट projects के पास ले चलूँ और ताकि आप और ज़्यादा सीखे projects बनाने के दौरान, तो अभी हमारा जो काम है वो basics हमारा हो गया है खतम, अब हम projects की तरफ रुक कर सकते हैं, लेकिन उस project को ऐसा नहीं कि directly मैंने आपको file दे दे, यह project बना लो, यह pattern प्रिंट कर दो, फिर यह palan drove number, आरे वो projects होड़े नहीं होते हैं, वो तो programming practice होती है, उसके लिए अलग से series बना देंगे किसे दिन, एक दो घंटे की directly हम वापे start कर देंगे, तो basics वो start हो जाएगा हमार पास, लेकिन अभी projects में जाने के लिए हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए DOM manipulation सीखना, तो इस video से हम start करेंगे हमारा DOM manipulation, उसके बाद हम देखेंगे events क्या होते हैं browser के, जो कि सबसे important आपके interviews क्रा करने के लिए, फिर हम projects पे जा सकते हैं, तो दो पड़ा होएं हमारे पास सिर्फ, एक DOM को अच्छे से सीखना, एक events को अच्छे से सीखना, तो चलिए, शुरू करते हैं, और हम हमारा नया folder यहाँ पे create करते हैं, अल्रेड़ी folder की इतनी ज़्यादा ज़रूरी है नहीं, बढ़ ठीक है, हम project का पूरा structure रखते हैं यहाँ पे, ताकि कोई भी हमारे पास यहाँ पर पढ़ सकें, तो यहाँ पे हम use करते हैं DOM को, अब DOM को actually में पढ़ने के लिए, आपको सबसे पहले एक file बनानी पड़ेगी, तो इस file का नाम देते हैं, one.html, हाँ जी, html file बनानी पड़ेगी, ताकि आपको समझ में आए कि actually में DOM होता क्या है, तो यह बनाई हमने html file, अब जैसा कि हमने देखा था हमारे html series में exclamatory हीट करते हैं, emmet का shortcut आजाता है, basic head है हमारे पास, और हम क्या करते हैं, इस head के अंदर हम इतनी जादा details नहीं लेंगे, हम यह viewport वगरा क्योंकि हमें अभी काम नहीं है, हम सिर्फ basic देखना चाहते हैं, यह कैसे आते हैं, तो हम इन बाकी सब को हटा देते हैं, एक meta tag लेते हैं, क्योंकि सब समझने के लिए एक बहुत है, एक हमने यहाँ पर title ले लिया, इस title का नाम देते हैं, हम dom learning, title के अंदर कुछ भी दीजिए, अब यह जो body है, इसके अंदर हम क्या करते हैं, एक div लेते हैं, और इसके अंदर एक class name डालते हैं, suppose करिए bg-black, ठीक है, यह हमने एक class डाल दी हैं यहाँ पर, ठीक है, और इस div के अंदर हम क्या करते हैं, simple सा एक h1 लेते हैं, और इसको नाम देते हैं, dom learning, on, चाय और code, और कहाँ पर इसीख रहे हैं, चाय और code पर इता सीख रहे हैं, ठीक है, यह चाय और code पर आप सीख रहे हैं, ठीक है, एक h1 दे दिया, और इसके सासत क्या है, कि इसके कुछ attributes भी देते हैं, suppose करिए इसको भी एक class देते हैं, इसको बोल देते हैं, heading, ठीक है, और भी कुछ attributes, title वगरा जो देने हैं, आप दे दीजे, और इसके लावे एक paragraph लेते हैं, paragraph के अंदर हम ज़्यादा काम नहीं करेंगे, कुछ lorem के 5 words डाल देते हैं, जो भी वहाँ पर उसका subtitle हुआ, और इतना ही basic रखते हैं, ठीक है जी, यह हो गया, अब actually में dom क्या है, dom है document object model, यानि कि, यह जितना भी आपने web page लिखाए देगे, end of the day आप चाहिए react यूज़ करें, चाहिए angular यूज़ करें, जो आपका document बनता है, यह HTML बनता है, यह कुछ object से ही तो बनता है, अब objects क्या हो गया, head हो गया, body हो गया, इस तरह के objects ही तो है, तो यह जो DOM होता है, document object model, यानि कि, आपका जो document बनावा है, वो किस model से बनावा है, क्या उसका structure है, page कैसे दिखता है, यह सार अगर आपको समझ में आ गया, तो आप उसके अंदर manipulation भी करने लग जाओगे, अब क्योंकि हमें इतना सारा reduce समझ लिया है, numbers को हम add कर सकते हैं, तो एक बार यह समझ में लग जाए, तो मैं इस web page से numbers भी उठा सकता हूँ, cards में से उन number को add भी कर सकता हूँ, एक और नया document के अंदर, एक object create कर सकता हूँ, जिसका मैं नाम दे सकता हूँ, events समझ लूँ, तो मेरे को समझ में आ जाएगा, तो यह सारी जो तयारी है, यह तयारी हमारी project के तरफ जाने की है, लेकिन ऐसा नहीं कि direct project dump कर दूँगा, समझा के करूँगा अच्छे से, तो पहले हम समझते हैं कि document का diagram कैसे बनाते हैं, जो कि diagram समझना भी ज़रूरी होता है, अच्छा, इस diagram के लावा मैंने एक webpage खोल रखा है, जो कि हमारे Brandon Ike साब का, जो कि हमारे JavaScript के founder है, काफी interesting life है, इनकी काफी controversies में भी जुढ़े रहते हैं, politics वगरा सब में जुढ़े रहते हैं, भी भी आपका जो Brave browser है, cryptocurrency वगरा ये सब वहाँ पे भी काफी active है, Brave browser में काफी active है, बट इस पर बात-बात में करेंगे, पहले ये page खोल के, हम right click करके, inspect करके, और console open कर लेते हैं, अब console के अंदर क्या है, सबसे पहले तो बात ये देखिए, कि हमें console log करते हैं, सबसे पहले, ये console.log, और console log के अंदर, एक interesting object के बारे में हमें बात करनी है, जो कि है window, अब window को जैसे करता हूँ, तो window के क्या है कि एक object है, इसको मैं drop down open करता हूँ, तो देखिए, बहुत सारी चीज़ें आती है मेरे पास, इसके अंदर, Redux, Geo, बहुत सारी चीज, मेरी location भी दिखा रहा है, जैपूर, जो कि सही बात है, उसके लावा, देखिए, Wikipedia भी कितना track करता है आपको, इसके बाद अगर आप और इसको scroll करेंगे, तो आपको यहाँ पर document भी दिखेगा, इसके अंदर, jQuery, location, और भी इसके अंदर, body भी है, यहाँ पर आपके base URI भी है, चिल्रंस है, चिल्रंस नोड है, तो काफी कुछ है इस window के अंदर, तो यह window अपने आप में complex object है, हाला कि windows के बारे में आप पढ़ सकते हैं, जितना आप चाहें, बट window के लावा हमें क्या document के बारे में ज़्यादा पढ़ना होता है, क्योंकि यह object है, तो आपको पता ही है, document आप लिख सकते है, window.document, और अब आपके पास document के बारे में सारी details आ गई है, तो document में क्या क्या आपके पास, document type आ गया है, HTML आ गया है, head आ गया है, body आ गयी, यही तो document होता है हमारा, अब यह इतना ज़ादा common है, कि आपको हर बारे window.document नहीं लिखना पढ़ता है, actually मैं इसको पता है browser को, कि यह काफी आप use करने वाले है, तो इसलिए console.log जब document करते हैं, तो आपको direct भी access मिल जाता है, बट आपने notice करा होगा, जब मैं window के अंदर जाके, यहाँ पर document को मैं open करता हूँ, तो यहाँ पर jQuery, location, 50 तरह की चीज़ें मिल रही थी, बर अगर मैं यहाँ पर जाता हूँ, तो यहाँ पर मेरे को क्या मिल रहा है, वो तो दे ही नहीं रहा है, सिर्फ यह HTML वगरा दे रहा है, क्योंकि जाहतर काम हम इसी में करता हैं, बट in case, अगर कोई आपका एक special काम हो इस तरह का, तो आप क्या कर सकते, इसको change कर सकते, console.log की जगे, console.dir कर देना, console.warning वगरा बहुत सारे होते हैं, तो आपको बाकी सारी information भी मिल जाएगी, जो अभी तक आप से चुपी वी थी, ठीक है, यह तो हो गया basic, हाँ आप ऐसी काम करेंगे, हम ऐसी सीखेंगे, कुछ live pages पे भी सीखेंगे, कुछ pages हम भी बनाएंगे, तो अभी हमें पता है, console.log यह document है, अभी document का जो पूरा object बनावा है, यह किस model पे बनावा है, इसका हमें diagram बनाके ही सीखना पड़ेगा, तो वापिस से आते हैं हमारे h1 के 1.html पे, तो देखें, यह हमारा doc type है, ठीक है जी, यह window के अंदर हमें पूरा मिलता है, अब उसके अंदर क्या है, document है, document के अंदर हमारा html है, ठीक है, यहाँ से आपका actually में page start होता है, यह सिर्फ यह बताने के लिए, कि आपका जो page type हो html 5 type है, document type बताता है, document actually में start up का html से ही होता है, ठीक है, उसके बाद हमें पता है, एक head है, और एक body है, body के अंदर ही कुछ elements है, head के अंदर कुछ elements है, तो अगर in case मुझे इसका diagram बनाना पड़े, तो किस तरह से बनाएंगे, तो चली, diagram बनाने के try करते हैं, तो usually जो diagram बनता है, वो कुछ इस तरह से बनता है, कि यह आपके पास एक element है, और इसके अंदर आपके पास first है window, ठीक है, यह हमने window यहाँ पे लगा लिया है, काफी बड़ा diagram हो जाएगा यह, थोड़ा सा छोटा कर लेते इसको, ठीक है जी, यह हो गए हमारा basic window, ठीक है अब इस window के अंदर क्या है, तो further down जाके अभी हमने देखा just, क्या है, document है, तो इसको हम copy कर लेते एक बार, copy होगा क्या है, जी होगा तो सरी, तो इसके अंदर क्या है, यह है हमारे पास document, ठीक है जी, इस document के उपर भी एक box लगा देते हैं, यह diagram बनाने की practice करिएगा, क्योंकि काफी जगे interviews वगरा में पूछा भी जाता है, पहले मैंने सुचा, iPad से कर दूँ, फिर सुचा, direct ऐसे ही बना देते हैं, ठीक है जी, document के अंदर अब क्या मिला आपको, document के अंदर आपको क्या मिलेगा, HTML मिलेगा, तो इस पूरे कोई copy कर लेते हैं, तो इसके अंदर हमें मिला है HTML, ठीक है, अब हमारी कहानी यहां से शुरू होती है, कि ठीक है जी, window के अंदर document मिला, document के अंदर हमें HTML मिला, अब HTML किस तरह से बनावा है, तो देखे, HTML जो है न, वो दो parts में बनावा है, तो यहां पे लेते हैं, HTML का एक part यहां है, और एक part यहां पे है, तो इसके दो childs हैं एक तरह से, हम बोल सकते हैं बिलकुल, तो दो childs क्या-क्या है हमेरे पास, इसको copy कर लेते हैं, एक child यहां पे रख देंगे, और एक child यहां पे रख देंगे, अब ऑविसी बात है, बहुत ही आसान था, एक child हमेरे पास head है, और एक child है body, ठीक है जी, head और body, दो part होते हैं, यह HTML के अंदर head है, और यह body है, तो HTML के देखा जाए तो दो ही child है, एक head है और एक body है, अब head के अंदर हमारे पास क्या-क्या values है, पहले उसके बारे में चर्चा करते हैं, तो head के अंदर इतनी कोई खास हमारे पास है नहीं, head के आपके वापिस से दो ही part है, एक है basic यहाँ पे इसी को ले लेते हैं, तो एक है यह और, एक इसको यहाँ लिख लेते हैं, जब भी थोड़ना left-right रिखना पड़े, ठीक है, तो यहाँ पे हम directly text लिख लेते हैं, तो एक है आपके पास title, ठीक है जी, यह आपके पास title हो गया है, और head के अंदर और क्या लिखा है हमने, देख लेते हैं, एक title और एक ही meta tag लिया है हमने, जब समझने के लिए, एक ही meta tag लिया है, अब further क्या है, title के अंदर क्या है आपके पास, इतना ही नहीं है, टाइटल के अंदर और भी कहानी है, तो यह हमारा टाइटल है, और इस टाइटल के अंदर फर्दर आपको, एक टेक्स्ट नोड मिलता है, अच्छा यह नोड कोई इतना खास डिफिकल्ट वर्ड है नहीं, इसके उपर जादा ध्यान मत दीजेगा, टेक्स् अब्जेक्ट मॉडल है, तो हर चीज को एक नोड बोला जाता है, तो head भी अपने आप में एक नोड है, body भी अपने आप में एक नोड है, उसके बाद टाइटल भी एक नोड है, और meta भी नोड है, तो उनको नोड भी बोल दिया जाता है, तो इसी तरह से उसके अंदर एक नोड है, यानि कि एक text value आपने add कर रखी है, जैसा कि हमने यहाँ पर देखा, title है, इसके अंदर यह text node है, तो यह text बोला गया है इसको, तो थोड़ा सा हम programmers fancy word काफी use करते हैं, तो इसके अंदर यह है, अच्छा, अब meta जो हमने लिखा है यहाँ पर, इसके अंदर काफी कु सिर्फ एक attribute है, तो इस तरह से भी लिखा जाता है, अब हो सकता है, title के अंदर भी एक attribute हो सकता था, तो हम बोल सकते थे कि इस title के दो child है, एक text एक attribute है, अभी body के अंदर आएंगे तब आपको और पता लग जाएगा, ठीक है जी, तो अब आते हैं यहाँ पर body के अंदर, body के रखा है, देखे एक div है, उसके अंदर एक h1 है, उसके अंदर एक paragraph है, ठीक है जी, काफी कुछ है, तो चलिए बनाते हैं इसका भी diagram, तो इसके अंदर हम क्या करते हैं, इसको ले लेते हैं, ताकि थोड़ा सा easy रहेगा, तो यह हम लेके आए इसको, और इसके अंदर body के अं आपने क्या लिया है, एक div लिया है, ठीक है जी, यह div लिया हमने, और यह arrow भी बना देते हैं, चलिए जी, यह हो गया, अब इस div के अंदर कुछ लिख रखा है कि आपने, हाँ जी, एक class लिख रखा है, हमने attribute दे रखा है इसको, तो ठीक है जी, एक और attribute यहां पर लिख दे यह बना देते हैं, एक तो यहां child लिख देंगे, और एक child हम यहां लिख देंगे जी, ठीक है जी, तो यह लिख देते हैं हम कि आपका h1 एक child है यहां पर, यह लिजे h1, काफी बड़ा हो गया, और एक हमने बोल दिया कि आपके पास एक paragraph है, तो यह paragraph हो गया आपके पास, ठीक है जी, अच्छा आप इसमें भी कुछ आपने कर रखाये गया, चलिए देखते हैं, H1 के अंदर आपने एक attribute दे दिया और एक text node भी दे दिया है आपने, तो हाँ जी दोनों लिखने पड़ेंगे, तो हम इसको लेते हैं कि H1 के पास आपके पास एक attribute यहां लिख देते हैं, और आपकी जो text node है वो यहां लिख देते हैं, तो यह लीजे, आपके पास attribute हो गया है, बड़ा सा side में कर देते हैं, और आपके पास क्या text node भी है, तो उसको भी लिख देते हैं, ये लीजे, text node हो गया आपका, अब इनको box में आप add कर दीजेगा, इतना जादा कोई difficult बात है नहीं paragraph के अंदर भी almost same ही कहानी होने वाली है, paragraph के अंदर attribute है क्या नहीं है, सिर्फ text node है, ठीक है, text node कर देते हैं यहापे तो यह हो गया आपका, text node, यह हो गया आपका, text node, तो यह आपका बन गया है, पूरा document object model, अब आप देख सकते हैं, कि हमने क्या है कि एक बड़ा छोटा सा एक web page लिया था, बट उस छोटे से web page का भी देखे, कितना complex आपका document object model बन गया है, अब यह model बनाना क्यों जरूरी है, बनाना जरूरी है, इसके बारे में पता होना जरूरी है, कि कौन से चील, main जो यहाँ पे यह है, बात यह है कहने की, कि किसके कितने child है, किसके कितने siblings है, और उस तक पहुँचना है, तो कैसे पहुचा जाएगा, तो अब जैसे आपको paragraph पे पहुचना है, तो मुझे पता है और मैंने properties यहाँ पे दे रखी, उस वाले div को select करो, फिर उसके अंदर हो सकता है, अब 10 तरे के paragraph हो, तो आपको कौन सा paragraph चाहिए, first child वाला paragraph चाहिए, second child वाला चाहिए, या फिर कोई special उसके अंदर attribute है, वो वाला paragraph चाहिए, और फिर उसके अंदर आप text mode पे आप जा सकते है ठीक है, तो यह होगे आपका basic की किस तरह से document का होता है, अब इसके अंदर सिर्फ इतना ही नहीं है, actually मैं आपके पास ही जो document का आप देखेंगे, तो इसके अंदर आपका बहुत सारी कहानिया है, देखिए, छलिए थोड़ा सा आपको practice से बताते हैं यहाँ पे, अलागी हमें क्या दो, document दो, ठीक है जी तो document दिया, तो हमें पता है document के अंदर अभी हमारे पास बहुत सारी 75 चीज़े हैं, लेकिन सिर्फ इतना ही नहीं है, actually मैं आपको इस document के dot लगा के आपको बहुत सारी चीज़े मिल जाएगी, location, jQuery, applet, base URI, बहुत सारी चीज़े हैं, आप जैसे base URI यहां पर लिखते हैं, तो आपको क्या मिल गया, कि ठीक है, इस webpage का base URL या फिर URI यह है, ठीक है, एक काम तो ही हो गया, सिर्फ इतना ही नहीं, आप यहां से बहुत सारी और information भी ले सकते हैं, जैसे मुझे चाहिए, इस document में जितने links हैं, वो सारे links मुझे दे दो, ठीक है जी, यह देखिए, अब देखने को आपको मिलेगा कि ठीक है, मुझे सारे link मिल गए हैं, और मिल भी गए हैं, लेकिन problem यह है, कि यह HTML collection है, यह array नहीं है, बहुत सारे लोग यही गलती करते हैं, कि actually मैं जब DOM manipulation सीखते हैं, तो वो अंतर नहीं पता लगा पाते हैं, कि हाँ, यह ज़रूर आप कर सकते हैं, कि आप जैसे links क्योंकि array जैसे ही है, तो काफी properties होती भी है, जैसे आपको चाहिए, कि मुझे second link बताओ कौन सा है, तो बता देगा second link ही है, उसकी values, properties वगरा देखिए, हम directly वहाँ पहुँच गए हैं, तो इस तरह से web page को access किया जा सकता ह बहुत सारे चीज़े भी आप manipulate वगरा कर सकते हैं, अचा इतना ही नहीं है, actually मैं आपको अगर कोई चीज select करनी है, तो यहाँ पर इतना भी ज्यादा difficult नहीं है उसको select करना है, document के थुरू, जैसे कि मैंने बताया, कि आपको बताना पड़ेगा उसकी property क्या है, वो सब क्या ह जाते हैं, जैसे इसको select करते हैं, और Brandon Ike को मुझे select करना है, ठीक है जी, तो यहाँ पर इसने बोल दिया कि इसका जो span है, यह Brandon Ike का, इसके उपर यह title class लगी वी एक mw-page.title, अगर आप चाहें तो और उपर भी जा सकते हैं, कि इसके उपर एक title, जो h1 है, इसके उपर एक ठीक है, चलिए, इसको copy करके देखते हैं, और कुछ selector elements होते हैं, तो हम क्या कर सकते हैं, सीधा लिख सकते हैं यहाँ पर, कि यह document है इसके उपर बहुत सारे methods हैं, पर सब में हम चर्चा करेंगे, तो आपके पास एक method होता है, get element by id, तो अभी हमने id तो copy करी है, तो इसको select क करके, और यहाँ पर आप वो id दे सकते हैं, तो id मेरे पास क्या थी, first heading, देखते हैं क्या value आई, अच्छा, तो यह first पूरा का पूरा h1 tag इसने select करके मुझे दे दिया है, अब आप चाहें ना, तो इसके उपर आप manipulation भी कर सकते हैं, आप क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया आप वो भी use कर सकते हैं, जो कि मैं आपको बताऊंगा आगे जाके, तो suppose करिए एक यहाँ पर होती है, inner और html सारा caps में लिखिएगा, जरूरी है, compulsory है, वरना नहीं चलेगा, ठीक है, तो inner html को मैं replace करना चाहरा हूँ, तो किस से replace करना चाहरा हूँ, वो value आप दे दीज तो suppose करिए मैं उसको देना चाहरा हूँ कि यह string के अंदर value ले लीजे, तो यह लीजे string, अब इसके अंदर क्या करिए, यह हमारा opening bracket और यह closing tag, h1 ले ले लेते हैं, वैसे तो काफी बड़ा है h1, बट ठीक है, h1 हमने ले लिया, तो ठीक है, अब h1 के अंदर देना क्या चाह और page manipulate हो गया है, यही होता है आपका dom manipulation, अब देखें सिर्फ इतनी सी पढ़ा ही करके, कि अच्छा dom के अंदर इस तरह से manipulation किया जाता है, ऐसे dom बनाया जाता है, ऐसे उसके elements को पकड़ा जाता है, तो अगर मैं उसको change कर सकता हूँ, तो obviously बात में उसकी values को भी change कर सकता नए elements भी ला सकता हूँ, पुरान elements अटा सकता हूँ, filtering कर सकता हूँ, बहुत कुछ कर सकते हैं, JavaScript से ही करते हैं सारा का सारा, बट यह हो गया basic code तरीका, अब बहुत से लोग क्या करते हैं, यह code तरीके नहीं सीखते हैं, सीधे react पे कूद पड़ते हैं, वहाँ पे भी यही का होता क्या है, कैसे examine करते हैं, और भी बहुत सारे तरीके हैं, हम यहीं पे examine करेंगे उनको, क्योंकि इनके कुछ notes बनाये नहीं जा सकते, तो अगर आप कुछ बनाये तो please share करिएगा सबके साथ social media वगरा पे, बट अभी के लिए हमारे पास इतना ही है, तो यह हो गया आपका first video dom के उपर, और भी इसी तरह से in-depth चर्चा करेंगे, ताकि आपको एक एक चीज समझ में dom की, और इसके बाद event की, और इसके बाद project करने ही है, चलिए मिलते हैं अगले video में